तो हम लोग जो है वर्कशॉप कैलकुलेशन के वृत्त चैप्टर का डिस्कशन कर रहे थे, है ना। और इससे पहले जो है एक वीडियो अपलोड हो चुका है और ये पार्ट टू होने वाला है, क्योंकि पार्ट वन में अच्छे से आपको फार्मूला आप किस प्रकार से यूज करना है और कैसे आप अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं, सारा चीज़ बताया गया है। तो आज मैं डायरेक्ट सवाल पे आता हूँ और आप लोगों को सवाल सॉल्व कराता हूँ, क्योंकि तकरीबन जो है दस या बारह प्रश्न जो है ऑलरेडी वो पीछे वाली वीडियो में मैंने सॉल्व करा लिया है। तो उसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके जो है आप उन वीडियो को देख सकते हैं, है ना। और इससे पहले जो है मैथ्स के आपका जो है स्क्वायर रेक्टेंगल सारे का क्लास जो है पूर्ण हो चुका है, तो उसको भी आप जा देख सकते हैं नीचे में, यानी प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो चलिए जो बचा हुआ प्रश्न था वृत्त के उसके जो, उसको जो है सॉल्व कराते हैं। तो आज का जो पहला प्रश्न है, एक वृत्त का क्षेत्रफल 616 सेंटीमीटर है, ठीक है ना। तो वृत्त की त्रिज्या और परिधि ज्ञात करना है, ठीक है। तो देखिए एक वृत्त का क्षेत्रफल मैंने क्या कहा था आपसे कि जिसका कॉन्सेप्ट, जो कॉन्सेप्ट दिया रहे, ठीक है ना, जो दिया रहे उसका कॉन्सेप्ट आप लगा दीजिए। तो सिंपली आपको यहाँ क्लियर रूप से क्या क्षेत्रफल दिया गया है, तो क्षेत्रफल का कॉन्सेप्ट क्या होता है, क्षेत्रफल का कॉन्सेप्ट होता है जो वह होता है पाई आर स्क्वायर. तो पाई आर स्क्वायर यानी ये क्षेत्रफल का कॉन्सेप्ट और क्षेत्रफल के बराबर आपका दिया हुआ है, कितना दिया गया है, छह सौ सोलह सेंटीमीटर मीटर जो भी हो, है ना। तो आप सिंपली जो है पाई का वैल्यू रख दीजिए, पाई का वैल्यू कितना होता है बाईस बाईस सात होता है, और फिर जो है आर स्क्वायर में बराबर छः सौ सोलह। अब जब आप इसे सिंपली कट करेंगे तो ये ग्यारह से जाएगा दो बार में, है ना, ये ग्यारह से गया कितने, दो बार में गया। उसके बाद आप इसे ग्यारह से कटाएंगे तो ग्यारह एक बार में जाएगा ग्यारह, उसके बाद फिर आपका बच जाएगा पाँच बार में कटाते हैं, ग्यारह पच्चे ग्यारह पच्चे पचपन हो जाएगा। उसके बाद फिर यहाँ पाँच और यहाँ छः छियासठ, तो फिर ग्यारह छः छियासठ, या छप्पन बार में चले जाएगा। फिर ये दो से जो है ये जो है कितने बार में, अट्ठाईस बार में चला जाएगा। अब उसके बाद यहाँ आर बराबर आर स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, ये सात जो है क्रॉस में जाके गुना हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा अट्ठाईस और गुने में सात हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर आर बराबर यहाँ जो है स्क्वायर हटाएंगे तो यहाँ के क्या हो जाएगा, रूट हो जाएगा, यानी रूट में क्या होगा अट्ठाईस गुने में सात हो जाएगा, ठीक। अब इसके बाद जो है इसको अट्ठाईस को ऐसा कुछ अरेंजमेंट करते हैं, ऐसा इसको इसके से तोड़ते हैं कि ताकि जो है ये रूट से बाहर आ जाए। तो इसमें क्या कर सकते हैं, चार गुने में सात अट्ठाईस को लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ दो सात है, दो सात का क्या हो जाएगा, एक सात बाहर आ जाएगा, और चार का जो रूट कितना होता है, जो है चार का कितना बाहर आ जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ आर बराबर कितना प्राप्त हो गया, आर बराबर जो है चौदह प्राप्त हो गया। अब यहाँ सवाल में पूछा है कि वृत्त की त्रिज्या क्या होगी, तो वृत्त की त्रिज्या कितना, चौदह निकल के आ गया। अब उसके बाद परिधि ज्ञात करना है, तो परिधि का कॉन्सेप्ट क्या होता है, परिधि का कॉन्सेप्ट होता है टू पाई आर. तो सिंपली आप जो है टू पाई का वैल्यू रख दिए, टू बाईस बटे में साठ, और आर आपका कितना निकल के आया आया है, आर निकल के आया है आपका चौदह। तो ये सात से जाएगा, ये दो बार में जाएगा, बाईस दूना चौवालीस हो जाएगा, चौवालीस दूनी अट्ठासी हो जाएगा। तो अट्ठासी आपका क्या निकल के आ जाएगा, या जो है आपका परिधि, परिधि पूछा है ना, हाँ परिधि निकल के आ जाएगा। तो आपका जो है आंसर ये दोनों हो जाएगा, एक तो चौदह सेंटीमीटर हो जाएगा और एक अट्ठासी सेंटीमीटर हो जाएगा। बताओ इसमें किसी को कोई दिक्कत है? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए यहाँ प्रश्न आपको जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिल जाते हैं, है ना। तो आप, आप अगर आप इंग्लिश वाले इंग्लिश के बच्चे हैं तो आप इंग्लिश में भी देख लेंगे, ठीक है। तो हिंदी इंग्लिश दोनों में मिल जाते हैं, मैंने दोनों में टाइप करके लिख दिया है। अगला है, उस चाप की लंबाई ज्ञात कीजिए जो उस वृत्त के केंद्र के साठ डिग्री कोण बनाता है जिसकी त्रिज्या इक्कीस सेंटीमीटर है। यानी जो है लेंथ ऑफ आर्क निकालना है। तो लेंथ ऑफ आर्क के लिए जो है पीछे इससे पीछे जब मैंने वृत्त स्टार्ट किया था तो उसी टाइम बता दिया था इसका फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर थीटा बटे तीन सौ साठ डिग्री, ठीक है, ये बताया था। मान के चलिए यह कोई वृत्त है, ठीक है। देखिए आपको करना क्या है, यह वृत्त है, ठीक है। उस चाप की लंबाई ज्ञात कीजिए जो कि उस वृत्त का केंद्र साठ डिग्री कोण पे है। यानी यहाँ से कोई इस प्रकार से चाप है जिसका जिसका एंगल या थीटा एंगल कितना दिया गया है, साठ डिग्री दिया गया है। अब साठ डिग्री जैसे कि ये देखिए ये जो पूरा यहाँ से अगर मैं यहाँ से कहूँ कि यहाँ से चल के यहाँ आके मिल लेता हूँ तो कितना हो जाता है, यह परिधि के बराबर हो जाता है, होता ना कि परिधि हो जाता है पूरा टू पाई, और आपको सिर्फ इतना सा निकालना है, इतना सा भाग का निकालना है, तो इसका क्षेत्रफल क्या, इसका जो है इसकी लंबाई जो है क्या होगी, यहाँ से यहाँ तक की लंबाई निकालना है। तो आप ऐसे सिंपली ऐसे भी निकाल सकते हैं, ऐसे भी निकाल सकते हैं कि तीन सौ साठ, ये ये पूरा कौन पूरा एंगल कितने के हो जाएगा, कितना का हो जाएगा, तीन सौ साठ डिग्री का हो जाएगा। यानी तीन सौ साठ डिग्री का ये पूरा मैं, अगर मैं यहाँ से चलूँ और यहाँ से चलते चलते यहाँ के मिल जाऊँ तो ये तीन सौ साठ डिग्री पूरा कर जाता है। लेकिन होता कितना, ये परिधि के बराबर होता है टू पाई आर. कहने का मतलब तीन सौ साठ डिग्री बराबर कितना हो गया, टू पाई आर, है ना। तो एक डिग्री बराबर कितना हो जाएगा, एक डिग्री बराबर हो जाएगा टू पाई आर बटे में तीन सौ साठ। तो साठ डिग्री बराबर कितना हो जाएगा, तो सिंपली आप साठ से गुना कर देंगे। ऐसे भी कर सकते हैं, नहीं, नहीं तो नॉर्मली यहाँ जो इसका फॉर्मूला दिया गया आप सिंपली जो है इस पर साठ कर देंगे, थीटा के जगह पे क्या रख देंगे, आप साठ डिग्री रख दीजिए, है ना। तो चलिए कर निकाल लेते हैं इसे भी।
इसरो के पॉइंट भी से काफ़ी महत्वपूर्ण है और इस मेंसुरेशन से प्रश्न बनते हैं, जैसे कि आपको विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर में भी देखा गया था, है ना। तो आपको कोई भी चीज़ को जो है मिस नहीं करना है, सारे चीज़ को ध्यान से देखना है, क्योंकि इससे बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। तो आर्क ऑफ लेंथ निकालना है तो आर्क ऑफ लेंथ का फॉर्मूला क्या है, two pi r theta by तीन सौ साठ, ठीक है। तो थीटा का वैल्यू दिया गया कितना, साठ डिग्री दिया गया, तो सिंपली आप निकाल लीजिए टू, और पाई का वैल्यू कितना हो जाता है, पाई का वैल्यू हो जाता है बाईस बटा में साठ, और यहाँ दिया गया है कितना, साठ बटे में तीन सौ साठ। तो जीरो से जीरो पे सबसे पहले कैंसिल आउट कीजिए, उसके बाद यह छः जो है छः छः के छत्तीस से छः बार में चले जाएगा। उसके बाद फिर आप यहाँ कटा दीजिए, यह जो है यह ग्यारह बार में गया, और यह जो है दो से कटाते हैं तो ग्यारह दूनी, और ये कुछ मिस्टेक हो रहा है, क्या हो रहा है, अच्छा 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 अच्छा, यहाँ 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 जो है त्रिज्या दिया गया, यहाँ त्रिज्या का मान मैंने पुट ही नहीं किया है ना, तो चलिए मिस्टेक हो गई, फिर से कर लेते हैं, कोई बात नहीं, गलतियाँ होती रहती है ना। चलिए तो यहाँ टू और उसके बाद फिर आपको पाई का वैल्यू रखना था, पाई का वैल्यू कितना है बाईस बटा में सात है, और आपका जो त्रिज्या दिया गया है कितना दिया गया है, इक्कीस है दिया गया है ना, इक्कीस। उसके बाद फिर हो जाएगा इंटू में थीटा का वैल्यू रखिए कितना, साठ डिग्री, और बटे में तीन सौ साठ। तो ये जीरो से ये जीरो कट कर दीजिए, ये छः से ये छः बार में चले जाएगा चले जाएगा है ना। और उसके बाद फिर आप इधर यहाँ कट कर लीजिए, ये हो जाएगा ग्यारह से कट, दो से कर लिए, ये दो ग्यारह बार में चले जाएगा, और ये तीन बार में चले जाएगा, तीन से ये फिर सात बार में चले जाएगा, ये सात ये सात से चल के कट हो जाएगा। उसके बाद फिर क्या बचेगा, तो ग्यारह गुने में दो कितना हो जाएगा, बाईस निकल के आ जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है उस त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल ज्ञात किए जो कि वृत्त की केंद्र सत्तर डिग्री का कोण बनाता है। देखिए अब इसमें जो है आर्क ऑफ सेक्टर यानी जो है त्रिज्या खंड का जो है त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल के बारे में पूछा है। तो त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल क्या होता है, तो सिंपली आप जो होता है formula two pi r square into theta by तीन सौ साठ। बताओ सेम प्रश्न था, यहाँ जो है आर्क ऑफ लेंथ पूछा गया था और यहाँ त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल पूछा गया। तो सिंपली आप इसे फाइंड आउट कर लेंगे, जैसे कि यहाँ दो गुने में फिर यहाँ पाई का वैल्यू रख देंगे, बाईस बटा में साठ रख देंगे, आर यहाँ दिया हुआ है कितना, अट्ठारह दिया गया है, तो आर स्क्वायर अट्ठारह इंटू अट्ठारह, उसके बाद इंटू में थीटा दिया गया है कितना, सत्तर डिग्री बटे में तीन सौ साठ। तो सिंपली आप इसे कट आउट कर लेंगे, निकाल लेंगे, इतना सा तो आप कर ही सकते हैं, है ना।
चलिए अगला प्रश्न है, पैंतीस मीटर व्यास वाले अर्धवृत्ताकार खेत को घेरने के लिए कितने लंबे तार की आवश्यकता होगी? यानी जो है पैंतीस मीटर व्यास वाले कोई अर्धवृत्ताकार खेत है, उसे घेरने के लिए कितने लंबे तार की आवश्यकता होगी? भाई जितने लंबे तार की आवश्यकता होगी वही तो उसका परिधि हो जाएगा। चलिए देखिए सबसे पहले यहाँ देखिए पैंतीस मीटर व्यास वाले अर्धवृत्ताकार खेत है, कुछ इस प्रकार से अर्धवृत्ताकार खेत होगा भाई, जिसका यहाँ व्यास दे रखा है, यहाँ व्यास कितना दे रखा है, जिसका यहाँ व्यास दे रखा है कितना दे रखा है यहाँ पैंतीस मीटर है ना, पैंतीस मीटर से पैंतीस मीटर जो है इसका व्यास दे रखा है, ठीक है। अब देखिए अर्धवृत्ताकार खेत को घेरने के लिए कितने लंबे तार की आवश्यकता, तो कितने लंबे तार की आवश्यकता है, मैं अगर मैं यहाँ से स्टार्ट करूँ तो यहाँ से कुछ इस प्रकार से जो है जाते हुए यहाँ तक और फिर जो है यहाँ तक, इतनी कुछ बड़ी लंबी तार की आवश्यकता होगी। तो दोस्तों ये क्या, अगर मैं कोई बिंदु से चल के फिर उसी बिंदु पे आके मिल जाता हूँ तो ये क्या होता है, परिधि होता है। तो इसके परिधि के बराबर होगा, होगा कि नहीं होगा? चलिए तो इसकी परिधि ज्ञात कर लेते हैं। तो इसकी, इसका परिधि कितना होता है, टू, वृत्त का परिधि होता है क्या, टू पाई आर. ये जो है टू पाई आर जो होता है ये पूरे की परिधि होता है। कुछ इस प्रकार से अगर वृत्त रहता है तो पूरे की परिधि कितना होता है, टू पाई आर होता है। लेकिन ये कितना हम, मुझे कितना सा निकालना है, इतना सा आधा निकालना है, तो इसमें दो से भाग दे देंगे, टू पाई आर बटा टू, ठीक है। अब देखिए अब जो आ, ये जो आ, ये जो, जो इसका जो व्यास दिया गया है ये ये भी तो इतना सा, यानी इतना सा से लेके इतना सा निकालना है, तो ये भी ऐड होगा, तो प्लस में डी कर देंगे। चीज़ें क्लियर है, ठीक है। और जिसको समझ में नहीं आएगा वो लोग कमेंट में जरूर बताएंगे। अब सिंपली इसका, इसका जो फार्मूला, इसका जो है कॉन्सेप्ट रख दीजिए, टू पाई का वैल्यू हो जाएगा बाईस बटे में सात हो जाएगा, ठीक है। और फिर आपका आर कितना निकल के आ जाए, आर ये अगर व्यास है तो इसमें दो से भाग दे देंगे, त्रिज्या निकल के आ जाएगा, क्योंकि हम लोग पहले देख ले देख लिए थे कि व्यास क्या होता है, त्रिज्या क्या होता है, ठीक है, ठीक। और प्लस में डी यहाँ जो है, डी यहाँ आपका पैंतीस दिया गया, यहाँ पैंतीस भी लिख सकते हैं। तो इसे जब सिंपली कैंसिल आउट करेंगे, ये सात पच्चीस पैंतीस, ये पाँच बार में गया, ठीक है, ये पाँच पे ग्यारह है, ये दो, ये फिर कितना गया, ग्यारह बार में चले गया, है ना। और यहाँ जो इसका टू पाई आर का था, यहाँ नीचे में जो है टू होगा, यहाँ मैं लिखना भूल गया था फॉर्मूला में, है ना। फिर ये टू से जो है ये टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ग्यारह पच्चीस पचपन और डी आपका यहाँ कितना है पैंतीस। तो आप जब पचपन और प्लस पैंतीस को ऐड करेंगे तो पाँच पाँच दस जीरो हो जाएगा, आप पाँच तीन आठ एक नौ नब्बे सेंटीमीटर, सेंटीमीटर मीटर जो भी है, तो इतना आपका निकल के आ जाएगा, है ना। चलिए जिसको समझ में नहीं आया वो लोग कमेंट में जरूर बताएंगे।
इंग्लिश भी आप लोग देख लेंगे, जो इंग्लिश के हैं वो इंग्लिश देख लेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है, एक साइकिल के पहिए की त्रिज्या बयालीस सेंटीमीटर है, 400 पूरे चक्कर लगाने पर कितनी दूरी तय करेगा? यानी जो है एक साइकिल की पहिए का जो त्रिज्या दिया गया है बयालीस सेंटीमीटर है, तो साइकिल का पहिया कुछ इस प्रकार से होगा भाई, राउंड शेप में होगा, और इसका इसका जो त्रिज्या दिया गया है, इसका त्रिज्या कितना दिया गया है, बयालीस सेंटीमीटर दिया गया है, ठीक है। इसका त्रिज्या जो है बयालीस सेंटीमीटर दिया गया है, ठीक है। अब यह है कि 400 पूरे चक्कर लगाता है, या जो है 400 पूरे चक्कर लगाता है, 400 पूरे चक्कर लगाने पर कितनी दूरी तय करेगी? तो अगर अगर मुझे इसकी एक चक्कर का जो है डिस्टेंस पता चल जाए तो क्या 400 चक्कर का पता चल जाएगा? बिल्कुल चल जाएगा, क्योंकि भाई मैं उससे फिर इससे मल्टीप्लाई कर दूंगा तो पता चल जाएगा। जब एक की पता चल जाएगा तो 400 का भी पता चल जाएगा। तो सबसे पहले निकाल लेते हैं कि एक चक्कर जो है, इसका जो एक चक्कर में ये कितना दूरी जो है ट्रेवल करता है, है ना। तो एक चक्कर ये यहाँ से कुछ मान के चलिए यहाँ से भी शुरू करता है और यहाँ से चलते हुए जैसे इस प्रकार से चलते हुए यहाँ की कुछ इस प्रकार से मिलता होगा, और ये हमारा क्या बन रहा है, यह परिधि बन रहा है, बन रहा है कि बन रहा है, परिधि के बराबर है, यानी इसका एक चक्कर जो है इसके परिधि के बराबर है। तो इसका एक चक्कर परिधि के बराबर है तो मैं इसे कह सकता हूँ टू पाई are. भाई परिधि का कॉन्सेप्ट यही होता है ना, टू पाई are. तो टू पाई are जब एक चक्कर एक चक्कर एक चक्कर में इतना दूरी तय करेगा तो चार सौ में कितना तय करेगा, तो इंटू में चार सौ। बताओ किसको दिक्कत है, ठीक है। अब सिंपल जो है इसका वैल्यू रख देते हैं, टू पाई का पाई का वैल्यू कितना हो जाएगा, बाईस बटे में सात हो जाएगा। आर आर यहाँ दिया गया है कितना, बयालीस, बयालीस दिया गया है और इंटू में चार सौ। अब इसे आप सिंपली कैंसिल आउट कर लेंगे, निकाल लेंगे, ये सात ये छः बार में चले जाएगा, ठीक है। ये छः बार में गया, उसके बाद कुछ बचा नहीं बचा, तो छः चौक कितना हो जाएगा, चौबीस सौ, चौबीस सौ और गुने में यहाँ हो जाएगा बाईस दूने चौवालीस, ठीक है। तो जब इसे गुना करेंगे तो यह दस छप्पन डबल जीरो को निकल के आएंगे, है ना। तो आप सिंपली इसे गुना कर लेंगे, ठीक है। कोई दिक्कत? I think मेरे ख्याल से किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, बेसिक सा चीज़ें हैं, है ना। चलिए अगला है, एक साइकिल का पहिया तैतीस सौ चौवालीस मीटर दूरी चलने पर पंद्रह सौ बीस चक्कर लगाता है, तो पहिए की त्रिज्या ज्ञात करना है, ठीक है। यानी जो है कोई साइकिल का पहिया है, अगर यह जो है तैतीस सौ चौवालीस मीटर दूरी चलने पर पंद्रह सौ बीस चक्कर लगाता है, तो एक चक्कर एक चक्कर का पता चल जाएगा, बिल्कुल चल जाएगा। कैसे चल जाएगा एक चक्कर, क्योंकि मैं अगर पंद्रह सौ बीस से इसमें भाग दे दूं तो एक चक्कर पता चल जाएगा। और एक चक्कर जो है मेरा एक चक्कर जो है साइकिल का पहिया हुआ किसके परिधि के बराबर होगा। इसी प्रकार से पीछे डिस्कशन वो परिधि के बराबर होगा, ठीक है ना। तो यहाँ मैं जो है कितना है तैतीस चौवालीस बटे पंद्रह सौ बीस, यानी टू पाई आर बराबर लिख सकते हैं इसे। बिल्कुल भाई, क्यों नहीं लिख सकते हैं, क्योंकि यह एक चक्कर है और यह भी एक चक्कर है, टू पाई आर परिधि के बराबर है, है ना। तो सिंपली इसे जो है आ, कट करके निकाल लेते हैं, ठीक है। तो टू इंटू में उसके बाद पाई का वैल्यू रखते हैं, पाई का वैल्यू कितना हो जाएगा बाईस बटे में सात हो जाएगा। आर निकालना है, बराबर में हो जाएगा यह तैतीस चौवालीस बटे में हो जाएगा पंद्रह बीस। अब इसे जो है कट करना है, ठीक है। तो कट करना है तो ये ग्यारह से चले जाएगा, ग्यारह से दो बार में जाएगा, ग्यारह दूनी बाईस, ये ग्यारह तिया तैतीस, ग्यारह चौक चौवालीस, इतना निकल के आ जाएगा। फिर ये दो से ये ऐसे चले जाएगा, कितने में चले जाएगा पंद्रह और ये दो, फिर ये यहाँ एक सौ बावन से एक सौ बावन ये कितने में चले जाएगा, ये दस बार में चले जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या बच जाता है, तो ये दो जो है ऊपर और ये सात, ये जो है ये दो जो ये सात जो है इधर चले जाएगा, यानी सात, और यहाँ बटा में हो जाएगा दस दूनी में कितना हो जाएगा बीस हो जाएगा, ठीक है। क्रॉस में मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा और सिंपली आप इसे पॉइंट में निकाल लेंगे तो जो है आंसर निकल के आ जाएगा। तो यह जीरो पॉइंट थ्री फाइव निकल के आएगा, ठीक है। तो कुछ इतने ही प्रश्न थे जो कि काफ़ी आपके एग्जाम के पॉइंट व्यू से इम्पोर्टेंट थे, है ना। तो सारे का मैंने सारे को कराने की कोशिश की है और आप लोगों को इसी तरह से जो है वीडियो मिलते रहेगा और हो सकता है कल हम लोग जो है कौन शंकु के बारे में पढ़ें, है ना, तो शंकु का भी वीडियो मिल जाएगा। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और जितना हो सके अपने ग्रुप में वीडियो को शेयर करें, ठीक है। अगर व्यूज अच्छा आएगा, मोटिवेशन मुझे मिलेगा तो मैं वीडियो और वीडियो आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे कंटेंट लेके आऊँगा। और जितने भी वर्कशॉप कैलकुलेशन, चाहे वो साइंस के हों, मैथ के हो, मैथ के हों, तो सारे को मैं जो है क्लियर कराने की कोशिश करूँगा। अगर व्यूज ही अच्छा नहीं आते हैं और ज़्यादा शेयर वीडियो नहीं होते हैं तो फिर मुझे भी जो है वीडियो बनाने में मज़ा नहीं आता है ना। तो आप लोग जो है साथ देंगे और जो चैनल पे पहली बार उसे सब्सक्राइब करना ही और साथ में जो है वीडियो को शेयर ज़रूर करना है अपने ग्रुप में, ठीक है। तो चलिए, और हाँ, आप लोग जो पहले का वीडियो नहीं देखे हैं, जो ऑलरेडी हम लोगों ने कर रखा है विपरीत का, तो नीचे जो है आपको प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में जो है प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा और इससे पहले जो है स्क्वायर और रेक्टेंगल का भी वीडियो हो चुका है। अगर उन लो, आप लोगों ने उन वीडियो को नहीं देखा है तो सबसे पहले उसे जाके देखिए, ताकि जो है आप लोगों को चीज़ें अच्छे से समझ में आए, क्योंकि बेसिक चीज़ें बेसिक चीज़ें होती हैं और बीच से पढ़ने से कुछ नहीं होता है ना। तो शुरू से आप लोग देखा कीजिए, है ना। तो चलिए बस इतना ही।